नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र शास्त्र का ये अंक अपनी ही यूट्यूब की चैनल GO vlogs पे। देखिएगा, एक फीमेल हथेली हमारे पास है और बहुत सुंदर हथेली है। हथेली में अगर आप कलाई क्षेत्र पे जाते हैं, मणिबंध प्रदेश जिसे कहते हैं, वहाँ पे आपको गहरी स्पष्ट तीन रेखाएँ दिखाई दे रही हैं अगर आप सरल रूप से देखते हैं तो। और देखिएगा, कलाई में बने इन मणिबंध की रेखाओं का जो संबंध है वो व्यक्ति के पूर्व जन्म के कर्मों से भी होता है। अगर इस तरह तीन साफ सुथरी रेखाएँ, मणिबंध की जो रेखाएँ होती हैं, ये अगर किसी व्यक्ति की हथेली में है तो जीवन में ये रेखाएँ अच्छी विद्या देती हैं और धन भी दिलाती हैं। इन रेखाओं से ये भी ज्ञात होता है कि ये जातक जो है इनके पूर्व जन्म में उच्च कर्म रहे होंगे। इस और जो है ये इशारा करती है कि व्यक्ति का जो पूर्व जन्म रहा होगा उसमें व्यक्ति ने जो है बहुत उच्च कर्म किए होंगे, जिसके कारण इस जन्म में अच्छी नॉलेजबल विद्या व्यक्ति को मिली है और धन के रूप में भी एक परिपूर्णता ये रेखाएँ देती है निश्चित तौर पे। अभी जैसी भी स्थिति हो, लेकिन जीवन में जो है ऐसी स्थिति जरूर रखेगी कि किसी के आगे जो है झुकना ना पड़े, किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े, इतना जरूर इन रेखाओं की कृपा से आपके जीवन में रहेगा। लेकिन वर्तमान में देखें तो बहुत सारी छोटी-छोटी अनगिनत रेखाएँ पूरी जो है मणिबंध में यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये थोड़ा व्यक्ति के वर्तमान समय को इंगित करती है। ये वर्तमान समय में संघर्ष की स्थिति को रखती है, थोड़ा सा तनाव की स्थिति को रखती है, कन्फ्यूजन की स्थिति को रखती है और कोई ना कोई चिंता व्यक्ति के जीवन में लगी रहती है। इस चीज को ये उजागर करती है। हथेली पे अगर चले जाएँ तो देखिएगा, हथेली का जो आकार यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, एकदम जो है आयताकार हथेली बनती हुई दिखाई दे रही है। और जब हमारी हथेली आयताकार होती है तो ऐसे लोग करियर के मामले में मस्तिष्क से कार्य करने वाले होते हैं। कहीं ना कहीं जो है बोलने से या मस्तिष्क से कार्य करने से ऐसे लोगों का काम ज़्यादा चलता है। शारीरिक मेहनत औरों के बजाय थोड़ा इन लोगों को कम करना पड़ता है। ये चीज़ यहाँ पे अच्छी खासी रूप में दिखाई दे रही है।
दूसरी खासियत हथेली में ये है कि मस्तिष्क की जो लकीर है वो बृहस्पति से संबंध रख रही है, और बृहस्पति होता है गुरु, मतलब व्यक्ति का जो प्रभाव है वो नॉलेजेबल बहुत अच्छा है। और कहीं ना कहीं ये यहाँ पे देखा जाए तो ऊर्ध्व चंद्रमा पे जारी है, तो ऐसा व्यक्ति विवेकवान होता है, चाहे वो स्त्री हो पुरुष हो। आप अपने विवेक से हर समय कुछ ना कुछ जो है सकारात्मक सोचती रहती हैं। और जीवन काल में करियर ऐसा रहने वाला है कि मस्तिष्क से ही कार्य आपका होगा। आप कह सकते हैं चाहे व्यक्ति निजी क्षेत्र में हो, चाहे व्यक्ति सरकारी क्षेत्र में हो, कहीं ना कहीं अच्छी पोजीशन पे होता है, या अभी ना भी हो तो जाता है। निश्चित तौर पे जिस फील्ड में भी व्यक्ति काम करता है अपने मस्तिष्क के बल पे काम करने वाला व्यक्ति होता है। यही चीज आपकी हथेली में दिखाई दे रही है। यहाँ पे जीवन की रेखा देखें तो एकदम घुमावदार है। देखो जीवन में जैसी भी परिस्थिति रहेगी, लेकिन जीवन में बहुत बड़ा संकट, बहुत बड़ा जो है कष्ट नहीं आएगा, निरंतर उन्नति भी रहेगी और परिवार के प्रति समर्पण की भावना भी रहेगी। ये आपकी हथेली बता रही है। हाँ, इन दोनों के बीच में बहुत बड़ा गैप दिखाई दे रहा है। स्वतंत्र विचारधारा का व्यक्तित्व आपका है, स्वयं के मन के मालिक हैं आप, अपने मन के मालिक, स्वयं के निर्णयों पे चलने वाला व्यक्तित्व है। किसी के अंडर में, किसी के कंट्रोल में ज्यादा रहना आपको पसंद नहीं है। थोड़ा सा जिद्दीपन भी आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ओवर कॉन्फिडेंस भी दिखाई दे रहा है। कई बार जो है इस कॉन्फिडेंस की वजह से ऐसा निर्णय ले लेते हैं कि उस काम करके आपको पछताना भी पड़ता है कई बार, और ऐसे व्यक्ति के साथ होता ही ऐसा है। दूसरी बात है, मैनेजमेंट की क्षमता आप में अलग तरह की है। पुराने ढर्रे पे चलना, पूरे पुराने आइडियाज पे चलना, घिसी पिटी चीज़ों पे चलना आपको पसंद नहीं है। नए आइडियाज पे काम करना, नई सोच के साथ आगे बढ़ना, ये गुण आपके अंदर है। इसी की वजह से ज़्यादातर लोगों से आपके विचार नहीं मिल पाते हैं, क्योंकि आप घिसी पिटी चीज़ों के साथ चलना पसंद नहीं करते हैं। कुछ नया करना, क्योंकि मैनेजमेंट की क्षमता दे रहा है नहीं, मंगल का प्रभाव पड़ रहा है, बृहस्पति का प्रभाव पड़ रहा है, तो इस तरह की चीज़ें होती हैं व्यक्ति के जीवन में। यहाँ पे अगर हम ध्यान से एक चीज़ देखते हैं तो यहाँ पे एक निम्न मंगल से रेखाएं आ रही हैं और इस तरह से जो है जाती हुई दिखाई दे रही है। देखिएगा, ये रेखाएँ यहाँ पे जो जीवन की रेखा है उसको भी काट रही हैं, जो आपकी करियर और धन की रेखाएँ हैं उनको भी काट रही हैं, जो आपकी जो है मस्तिष्क रेखाएँ उनको भी काट रही हैं, और एक रेखा हृदय रेखा को भी भेदन करती, कर रही है, लेकिन आगे नहीं बढ़ रही है। और जो आपका ये क्षेत्र है इसको हम राहु का क्षेत्र कहते हैं। ये राहु को नेगेटिव कर रही है वर्तमान समय में। और देखिएगा, जब राहु नेगेटिव होता है ना, तो सबसे पहले व्यक्ति को मुश्किल यही आती है कि जीवन पे कदम कदम पर मुश्किलें आती हैं। पैसे रुपए को लेकर, रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह व्यक्ति को तनाव की स्थिति, उतार चढ़ाव की स्थिति झेलना पड़ता है। और देखिएगा, सरल सी बात है, ये जो है जीवन की रेखा को काट रही है तो जीवन में कदम कदम पर मुश्किलें आती हैं। ये करियर और धन की रेखाओं को काट रही हैं तो कहीं ना कहीं पैसे रुपए को लेके और रोजगार को लेके, आजीविका को लेके तनाव देती हैं, आर्थिक तौर पे वो करने का काम करती हैं। और ये मस्तिष्क रेखा को काट रही हैं तो मस्तिष्क मतलब जो है ब्रेन में तनाव की स्थिति बनना, ये जो है हृदय की लकीर को काट रही है, जो हमारे रिश्तों को बताती है। कहीं ना कहीं रिश्तों में भी जो है ये गड़बड़ी हिसाब करती है। तो वर्तमान में जो है बहुत सारी चीज़ें जो है, बहुत सारे नेगेटिविटी जो है राहु यहाँ पे देता हुआ दिखाई दे रहा है। और कहीं ना कहीं अगर इसका प्रभाव बढ़ता है तो ये धन हानि की ओर व्यक्ति को ले जाता है, ये रहस्य पैदा करता है। कहीं ना कहीं व्यक्ति का जो व्यक्तित्व होता है उसको ये खराब करने का कार्य करता है। व्यक्ति की जो प्रभावशीलता होती है उसको ये कम करने का कार्य करता है। तो आपको मैं एक सरल तरीके से जो है राहु का उपाय दूँगा, उसको जरूर करना आप, क्योंकि अगर राहु का उपाय न किया तो प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ सकती है, क्योंकि यहाँ पे और ग्रह भी अनुकूल स्थिति में नहीं है, उनका भी आपको उपाय करना है वैज्ञानिक तरीके से। यहाँ पे अगर आप देखो तो आपकी जो ये मिडिल फिंगर है उसके जड़ वाला जो ये भाग है, ये यहाँ पे जो है एक तो कट का निशान हो गया है, पूरी तरह से बकरी है शनि। शनि जब बकरी होता है और राहु भी व्यक्ति की हथेली में हो, दशा भी व्यक्ति की चल रही हो, तो कहीं ना कहीं ये रोजगार को छीनने का कार्य करता है। नौकरी के मामले में व्यक्ति को बड़ा संजीदता से रहना पड़ता है। ये कहीं ना कहीं चिंताएँ देता है, अड़चने देता है, काम का दबाव देता है, और एक समय ऐसा आता है व्यक्ति खुद अपनी नौकरी छोड़ के चला आता है, क्योंकि वो एडजस्टमेंट नहीं कर पाता है।
क्योंकि ये नौकरी करने में, नौकरी पाने में और नौकरी बदलने में समस्याएँ दिलाता है। तो यहाँ पे शनि बकरी अवस्था में है, यहाँ पे बैठा हुआ है तो इस्तेमाल हो सकते हैं, धोखा खा सकते हैं, इस और ये ले जा रहा है। साथ में यहाँ पे उठा हुआ है, बेवजह की चिंताएँ जिनका कोई वजह ना हो, वो चिंताएँ जीवन में आ जाती हैं। व्यक्ति कई बार जो है अलग तरह से सोचने बैठ जाता है, ठीक है ना, और जीवन में की जो खुशियाँ हैं उसमें जो है कमी करने का ये कार्य कर देता है और व्यक्ति कई बार दुखी हो जाता है। सब कुछ होते हुए भी खुशियाँ व्यक्ति के जीवन में नहीं रहती है। इस तरह का शनि ये आपका कार्य दे रहा है। साथ में जो रिंग फिंगर है आपकी यहाँ पे, ये भी बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पे बैठा हुआ है। इसमें कितने भी अच्छे साइन बने, मछली बने, त्रिकोण बने, कैसा भी बने, उसका कोई प्रभाव जीवन में नहीं रहेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बैठा है। और सूर्य जब बैठता है ना, तो व्यक्ति को राह मिलनी मुश्किल हो जाती है। ऐसे में वर्तमान में आपकी मेहनत का, आपके परिश्रम का न तो पूरा श्रेय आपको मिल रहा है, न पूरा क्रेडिट आपको मिल रहा है। जितनी योग्यता आपके अंदर है, जो क्वालिटी आपके अंदर है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ पा रही हैं। काम कई दफे बनते बनते बिगड़ जाते हैं। कार्य आप करते हैं, श्रेय कोई और ले जाता है। मेहनत आप करते हैं, क्रेडिट कोई और ले जाता है। जो यश की प्राप्ति होनी चाहिए थी वो यश की प्राप्ति नहीं हो पा रही है। कुल मिला के जो ग्रोथ होनी चाहिए थी वो ग्रोथ नहीं हो पा रही है, कार्यों का विस्तार नहीं हो पा रहा है। इसका कारण आपका सूर्य है और सूर्य को वैज्ञानिक ढंग से ही व्यक्ति जो है पुष्ट कर सकता है। और सूर्य को पुष्ट करने का समय मॉर्निंग का समय होता है, सुबह का समय, सूर्योदय का समय सबसे बेस्ट समय होता है सूर्य को पुष्ट करने का। कुछ ऐसी क्रियाएँ हैं जो वैज्ञानिक हैं, जिससे शरीर में स्पंदन होता है, जिससे शरीर में जो है क्रियाएँ होती हैं, जिससे जो है हमारा ये हाथ क्या है, हमारे शरीर का एक भाग है, जिससे इसमें परिवर्तन आने शुरू होते हैं। तो वही चीज़ आपको करनी है। केवल ऐसा नहीं मंत्र जाप करना, पूजा पाठ कराना। अगर आप प्रैक्टिकल रूप से उन क्रियाओं को नहीं करती हैं तो बहुत कम संभावना होती है कि जो है आपकी जो पर्वत है वो अच्छी स्थिति में आए और जीवन में अच्छा परिणाम दे। तो इसके लिए जो क्रियाएँ हैं वो जो है दैनिक रूप से आपको करनी होंगी। उनको विधिवत तरीके से मैं आपको लिख करके और ऑडियो मैसेज से भेज रहा हूँ, उसी विधि के अनुसार करने की कोशिश करें, बेहतर परिणाम आगे आपको देखने को मिलेंगे।
यहाँ पे अगर देखा जाए तो जो मरकरी का भाग है, यहाँ पे अच्छी खासी रेखाएँ हैं। ऐसे व्यक्ति सेवा भाव रखने वाला होता है, ऐसा व्यक्ति अच्छा खासा नॉलेजेबल व्यक्ति होता है, एक से ज़्यादा भाषाओं का जानकार होता है ऐसा व्यक्ति। और जो व्यापारिक गुण हैं वो व्यक्ति के अंदर अच्छे रहते हैं और आजीवन अगर व्यक्ति चाहे तो धनोपार्जन करता है, धन का उपार्जन करता है ऐसा व्यक्ति। ये बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन यहाँ पे बुध का पर्वत पूरी तरह से बैठा हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे में वाणी की जो शक्ति होती है व्यक्ति की ना, वो आकर्षण करने वाली नहीं रहती है। अगर आपने कहीं पे अपनी बात रखी तो आपकी बात की कोई वैल्यू नहीं रहेगी, क्योंकि वो आकर्षण करने वाली नहीं होती है। व्यक्ति का व्यक्तित्व उस तरह से प्रभावशाली नहीं हो पाता है जो व्यक्ति का प्रेजेंटेशन का भाग होता है, उसको ये कमी करने का कार्य करता है। अगर आपको अपनी व्यक्तित्व पूरी तरह से बदलना है, अपनी वाणी में एक आकर्षण, एक मिठास पैदा करनी है और तन मन में सुंदरता पैदा करनी है, एक ऐसा सुंदरता कि लोग आपकी वाणी की तरफ आकर्षित हो जाए और आप जिस बात को रखें उस बात का एक मायना हो। इस आयाम को प्राप्त करना है तो बुद्ध को मजबूत करना है। बुद्ध मजबूत होगा तो पूरा व्यक्तित्व बदल जाएगा। और जब व्यक्ति का व्यक्तित्व बहुत सुदृढ़ हो ना, प्रभावशाली हो ना, तो उसकी सत्तर परसेंट चीज़ें स्वतः ही अच्छी हो जाती हैं। इसको बदलने के लिए क्या करना है, कई बार मैंने अपनी वीडियो में बताया है, आपने भी सुना होगा। देखिएगा, हरी सब्जी है, हरे फल है और हरी दालों का खाने में ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करें। और एक चंदन की खुशबू वाला परफ्यूम जरूर खरीद ले। नहाने के बाद अगर एलर्जी नहीं है तो अपने बदन पे उस परफ्यूम को जरूर डालें और तीन महीने तक डालना तो बहुत ज़रूरी है। थोड़ी मात्रा में डालें, लेकिन डालें। और सुबह ब्रश करने के बाद खाली पेट संडे के दिन छोड़ करके इस बुद्ध के लिए दो पत्ती तुलसी का सेवन करें। ब्रश करने के बाद एक हरा रुमाल तीन महीने तक चाहे अपनी जेब में रखें, चाहे अपने ऑफिस के बैग में रखें, लेकिन एक सिंबल के तौर पे ज़रूर रखिएगा। और सुबह और शाम के समय माला जपने की ज़रूरत नहीं है, बोल बोल कर गायत्री महामंत्र का एक अच्छी धुन में पाठ करिएगा। 108 बार होता है वैसे, लेकिन आप इक्यावन, इक्कीस जितना कर सकते हैं करने की कोशिश करिएगा। और तीन महीने तक विधिवत ढंग से इन चीज़ों का पालन करेंगे तो आप देखेंगे आपको बेहतर से भी बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे। पूरा व्यक्तित्व ही आपका बदल जाएगा, ये निश्चित है। मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिरता हासिल होगी। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है, ये गुण बहुत सुंदर तरीके से आएंगे आप। वाणी की शक्ति आकर्षण करने वाला होगा। जो त्वचा का मालिक यही है, ठीक है ना। और जब ये त्वचा का मालिक है तो त्वचा की सुंदरता भी देता है। और आजकल सही में कहूँ, इस भौतिक दुनिया में त्वचा का सुंदर होना भी बहुत ज़रूरी होता है, चाहे वो मेल हो फीमेल है, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि ये पैकेजिंग का मालिक है। व्यक्ति का व्यक्तित्व को दिखाता है, निखारता है, तो इसकी ज़रूरत सबको होती है। तो इसलिए बुद्ध को सुंदर करना, अच्छा करना यहाँ पे बहुत ज़रूरी है आपके लिए। दूसरी बात देखते हैं, पूरी हथेली का इस भाग को देखें तो कई रेखाएं एक दूसरे को काट रही हैं। ये व्यक्ति के वर्तमान समय को दिखाता है। कहीं ना कहीं ये उलझन की स्थिति को जन्म देता है, दुविधा की स्थिति को जन्म देता है। अगर इस तरह की स्थिति हो तो मानसिक तनाव की स्थिति को जन्म देता है। व्यक्ति की जो प्रोग्रेस है, जो डेवलपमेंट है, उसको तीव्र गति से रोकने का कार्य करता है। और व्यक्ति का जो प्रभाव है व्यक्तित्व का, उसको कम करने का कार्य करता है। व्यक्ति को श्रेय नहीं जाता किसी चीज़ को, क्रेडिट नहीं मिलता किसी चीज़ का। अच्छा करने जाता है, यश की प्राप्ति नहीं होती है, ज़्यादातर मामले में सुनाया जाता है, अपयश की प्राप्ति होती है। और इससे जो है रिश्तों में भी तनाव आने बैठ जाता है। इससे जो है कहीं ना कहीं दिमाग में जो है एक चिंता बैठ जाती है और व्यक्ति अवसाद का शिकार हो जाता है। तो इस चीज़ को पार पाने के लिए इससे केवल और केवल यौगिक क्रियाएं करने से ये चीज़ व्यक्ति के जीवन में नकारात्मकता को बाहर फेंक सकता है और पॉजिटिविटी को अंदर ला सकती है। तो ये चीज़ करनी बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे अगर देखते हैं, जो आपकी बृहस्पति की उंगली है पूरी रूप से ढल रही है, झुकाव इसका जो है मिडिल फिंगर की तरफ है। और जब इंडेक्स फिंगर का झुकाव इस मिडिल फिंगर की तरफ होता है तो व्यक्ति के अंदर ये धार्मिक भावनाओं को जन्म देती है। कहीं ना कहीं ईश्वर में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व आपका है, कहीं ना कहीं ईश्वर में श्रद्धा भाव रखने वाला व्यक्तित्व आपका है। वहीं मिडिल फिंगर अगर देखते हैं, मिडिल फिंगर का झुकाव भी यहाँ पे रिंग फिंगर की तरफ दिखाई दे रहा है। ये थोड़ा शनि के नेगेटिव गुणों में वृद्धि करता है। व्यक्ति को बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद सफलता की प्राप्ति होती है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं, आपकी रिंग फिंगर इस तरह से झुक रही है और मिडिल फिंगर की तरफ इसका झुकाव है।
ये सूर्य की उंगली है। जब ये मिडिल फिंगर की तरफ झुकती है तो व्यक्ति के अंदर नेम और फेम पाने की इच्छा को प्रबल करती है, यश पाने की इच्छा को प्रबल करती है। यही चीज वर्तमान में आपके साथ ये कर रही है। यहाँ पे एक चीज और है, यहाँ पे जो आपकी बृहस्पति की उंगली है जिसको हम इंडेक्स फिंगर कहते हैं, आपकी रिंग फिंगर से बड़ी दिखाई दे रही है, लेकिन मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही है। ये लेडीज के मामले में अत्यंत अच्छी मानी गई है, बहुत सुंदर मानी गई है, क्योंकि ये गुरु पर्वत के ऊपर बनने वाली उंगली है। अगर ये बड़ी होती है तो इसका मतलब बहुत अच्छा होता है। आप कार्यकुशल हैं, व्यवहारिक होंगी, लेकिन कहीं ना कहीं स्वाभिमानी है। स्वतंत्र विचारधारा का व्यक्तित्व आपका है और स्वाभिमानी के साथ साथ औरों पर शासन करने की जो इच्छा है आपके अंदर प्रबल रह सकती है, क्योंकि लीडरशिप के गुण आपके अंदर है। और विशेषकर ये उंगली महिलाओं की ये तर्जनी उंगली इंडेक्स फिंगर बड़ी हो तो इसे बहुत अच्छा माना जाता है। आपकी हथेली में ये बड़ी है, अच्छा है। महिला गर्वीली अहंकारी स्वभाव की होती है, शासन करने की इच्छा रखने वाली होंगी, तो ये अच्छा माना जाएगा, ये बुरा नहीं माना जाता है। कहीं ना कहीं जो है कार्यकुशल है, व्यवहारिक है, स्वाभिमानी है और ऊपर शासन करने की इच्छा प्रबल रहती है, गर्वीली भी है, अहंकारी स्वभाव की भी है। ये बहुत सुंदर है और ये उंगली का इस तरह से होना आपके व्यक्तित्व में चार चांद लगा रहा है। यहाँ पे एक चीज और देखते हैं, सबसे छोटी उंगली आपकी क्या कह रही है। यहाँ पे ये उंगली भी इस तरह से मुड़ती हुई दिखाई दे रही है रिंग फिंगर की तरफ। व्यक्ति के जीवन में ये धन कमाने के ललक को पैदा करती है। यहाँ पे देखें तो ये पहले पूर्व तक पहुंच रही है, ये भी अत्यंत श्रेष्ठ मानी जाएगी। प्रैक्टिकल रूप से देखना, जिसकी ये उंगली इस तरह से लंबी हो और बुध का पर्वत सूर्य का पर्वत अच्छे मिलान पे हो, भव्य अवस्था में हो, तो प्रैक्टिकल रूप में ऐसा व्यक्ति जो है व्यापारी होता है। अगर व्यापार के क्षेत्र में नहीं जाता है तो चाहे सरकारी नौकरी करें चाहे प्राइवेट नौकरी करें, अच्छे पद पे होता है। कुल मिला के बात करें उच्च वर्ग का व्यक्ति ऐसा होता है, श्रेष्ठ और सफलतम ऐसा व्यक्ति होता है। और ये गुण आपके अंदर भी है, केवल अपने को पहचानने की यहाँ पे जरूरत महसूस हो रही है और कुछ दैनिक क्रियाएं सुटेबल अवस्था में करने की जरूरत यहाँ पे हो रही है। इन दोनों के बीच ज़्यादा गैप दिखाई दे रहा है। ये पैंतीसवें वर्ष तक बहुत ज़्यादा प्रभाव रखता है। ऐसे में पैंतीसवें वर्ष तक या तो धन के मामले में संघर्ष रहता है, या तो कहीं ना कहीं जो है खर्चीला स्वभाव ज़्यादा रहता है, या व्यक्ति धन के महत्व को नहीं समझ पाता है। लेकिन ये केवल पैंतीसवें वर्ष तक इसका प्रभाव रहता है। ये भी हल्का है, मगर ज़्यादा नहीं है, और ये पैंतालीस से लेके पचासवें वर्ष के बीच रहता है। इसमें भी तीन चीज़ों में से एक चीज़ रहता है, या तो खर्चीला स्वभाव हल्का ज़्यादा रहता है, या धन के मामले में हल्का संघर्ष रहता है, या व्यक्ति धन के महत्व को नहीं समझता है। इस चीज़ की ओर ये दिखाई दे रहा है। लेकिन पचासवें वर्ष के बाद आर्थिक रूप से जो है मजबूती आ रही है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे जो है सुख संपन्नता और समृद्धि की प्राप्ति दिखाई दे रही है। ये भी अच्छी चीज़ यहाँ पे दिख रही है। अंगूठा देखा जाए थोड़ा मजबूत है, अपनी हितों की रक्षा करना सर्वोपरि मानते हैं। यहाँ पे एक शानदार जो है यव का साइन भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। थोड़ा भावुक किस्म का भी व्यक्तित्व है, नाजुक हृदय का भी व्यक्तित्व है। यहाँ पे ये चीज दिखाई देती हुई नजर आ रही है आपको। देखिएगा, आपकी हृदय की रेखा को देखें तो सीधा सीधा जो है आचार्य बृहस्पति से युक्ति बना रही है। ये बहुत सुंदर है, श्रेष्ठ है। सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व आपका है, अपने क्षेत्र में नॉलेज रखने वाला व्यक्तित्व है, बुद्धिमत्ता से काम करने वाला व्यक्तित्व है और तेजस्वी भी है। प्रेम के मामले में भी बहुत अच्छी है, हृदय की गहराई से प्रेम करती हैं जिसको भी प्रेम करना होगा। जो आपका मन से साथ निभाता है, आप भी अंत तक साथ निभाने वाले लोगों में से एक हैं। लेकिन स्वाभिमान के गुण भी हैं आपके अंदर और अभिमान का गुण भी आपके अंदर है। वैसे पूर्ण तो विश्वासी हैं, निर्मल हृदय का व्यक्तित्व है, लेकिन अभी आपका न तो शनि ठीक है, न सूर्य ठीक है, न आपका बुध ठीक है, ऊपर से राहु का प्रभाव है। तो जो आपको मान पद प्रतिष्ठा ऊंचे पद की प्राप्ति जल्दी होनी चाहिए थी, उसमें थोड़ा विलंब यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन ये चीज़ें अगर अनुकूल हो जाती हैं तो चाहे आप जो है व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत होगा, ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हाँ, थोड़ा शनि का ध्यान रखिएगा, क्योंकि शनि जो है नौकरी चाकरी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम खड़ी कर सकता है और सूर्य जो है आपके श्रेय और मेहनत का क्रेडिट नहीं दिलवा रहा है। थोड़ा सा जो है आपको जल्दी से चीज़ें करनी है। दूसरी अगर देखते हैं एक रेखा यहाँ से निकल कर आ रही है और बृहस्पति जो है शनि की तरफ ढला हुआ है। ऐसे में जब बृहस्पति शनि की तरफ ढलता है तो पारिवारिक समस्याएं जन्म लेती है। व्यक्ति को पारिवारिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। और जब ये रेखा हृदय रेखा पे मिलती है तो कहीं ना कहीं दाम्पत्य जीवन का जो सुख प्रॉपर तरीके से मिलना चाहिए था, उस सुख में भी कमी करने का ये कार्य करता है। मस्तिष्क रेखा की, जीवन रेखा की हमने बात कर ली है। अब यहाँ पे देखेंगे एक दो रेखाएं इस तरह से जा रही हैं। ये रेखाएं करियर और धन की रेखा है, लेकिन एकाएक भाग्य स्थान में पहुंचकर एक कटकटाव का स्थान ये बना रही है। देखिएगा, ऐसे में व्यक्ति भावनाओं के वशीभूत होकर के गलत निर्णय अपने जीवन काल में लेता है और उस एक गलत निर्णय के कारण अपने संपूर्ण विकास को, संपूर्ण प्रोग्रेस को, डेवलपमेंट को अवरुद्ध करने का कार्य भी करता है। तो ये चेतावनी है आपके लिए कि जो भी काम आप धन और करियर के मामले में करें, बड़ी सोच समझ कर करें और इस पे विशेष ध्यान दें। यहाँ पे अगर देखा जाए तो बीच में वैसे जो है एक यहाँ पे वर्ग का चिन्ह भी बन रहा है जो मंगल से संबंधित है। यहाँ पे मंगल पे जो है वर्ग के साइन काफी बन रहे हैं। देखिएगा, जब मंगल पे वर्ग के साइन बनते हैं और ग्रहों का अनुकूल प्रभाव पड़ता है तो व्यक्ति को जीवन में एक से ज्यादा प्रॉपर्टी का लाभ भी होता है। अब हो गया है या अब होगा, लेकिन आपकी हथेली में है, चाहे किसी के सहयोग से हो, चाहे पैतृक संपत्ति हो, चाहे अपने कमाए हुए पैसों से हो, लेकिन निश्चित रूप से आपको प्रॉपर्टी का लाभ अपने जीवन में मिलेगा। अगर हम यहाँ पे देखते हैं, देखिएगा ये वाला जो क्षेत्र है इसमें बहुत सारी रेखाएं जो है अनगिनत रूप से है और ये शुक्र का क्षेत्र है। ये बता रहा है कि वर्तमान में सुख पाना कठिन हो रहा है, ठीक है ना। कोई ना कोई चिंता लगी हुई है, संघर्ष लगा हुआ है और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी आपके दृष्टिकोण से अभाव की स्थिति बनी हुई है और थोड़ा सा ये मानसिक परेशानी भी आपको देता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं मंगल देखा जाए तो मंगल वैसे पराक्रम दे रहा है, एनर्जेटिक स्वभाव दे रहा है, लेकिन ये निम्न मंगल थोड़ा कंफ्यूजन की स्थिति, दुविधा की स्थिति और डिसीजन लेने की क्षमता में भी असर डाल रहा है। बृहस्पति पूरी तरह शनि की तरफ है तो पारिवारिक समस्याओं को जन्म देता हुआ दिखाई दे रहा है। बाकी बुध चंद्रमा का क्षेत्र देखें, चंद्रमा एकमात्र ऐसा ग्रह है आपका जो आपको क्रिएटिव बना रहा है, जो आपके कॉन्फिडेंस लेवल को बनाए हुई है, जो आपके हार्मोनल सिस्टम को जो है बढ़िया बनाता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं राहु का प्रभाव है तो कहीं स्वास्थ्य में भी प्रभाव न पड़े, इस और भी आपको ध्यान देने की जरूरत है। बहरहाल मैं सभी ग्रहों का यौगिक, वैज्ञानिक और ज्योतिषीय उपाय आपको भेज रहा हूँ, उसी हिसाब से करने की कोशिश करें तो अच्छा खासा फायदा और अच्छे खासे परिणाम आपको जीवन में देखने को मिलेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।